हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Unstudy classes में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं ART के बारे में बताने वाला हूँ। ART का पूरा नाम होता है Assisted Reproducctive Technique. इसमें बहुत सारे टॉपिक हैं, मैं चार टॉपिक में के बारे में बताने वाला हूँ। ART में चार टॉपिक है और मैं चार टॉपिक को पूरी डिटेल से अच्छे तरीके से बताने वाला हूँ। पहला जो है IVF. IVF का पूरा नाम होता है in vitro fertilisation. In vitro fertilisation का मतलब होता है कि जो मेल का गैमिट होता है और फीमेल का गैमिट होता है, इसको बाहर आर्टिफिशियल एक ट्यूब में, एक परख नली में उस ओवम को और स्पर्म को, दोनों गैमिट को मिलाते हैं और Fertilization कराते हैं। Fertilization होने के बाद उस जाइगोट को, वो जाइगोट जब बन जाता है तो उस जाइगोट को फीमेल के यूटेरस में या फिर उसके फैलोपियन ट्यूब में ट्रांसफ़र करते हैं। फैलोपियन ट्यूब में या फिर उसके यूटेरस में ट्रांसफ़र करने के बाद वहाँ पर भ्रूण अच्छे तरीके से पोषण पाता है और अच्छे तरीके से वृद्धि करता है। ये एक टेक्निक है, जिन पेरेंट्स को बच्चे नहीं होते हैं, ये इस टेक्निक का, इस टेक्निक का यूज करके हम उस, उसको बच्चे देते हैं। ये टेक्निक बहुत ही यूजफुल है। तो इस, इसके बारे में मैं बहुत डिटेल में बताने वाला हूँ। IVF In Vitro Fertilisation, इसके बारे में तो बता दिया। और इसमें दो पार्ट हैं, ये दो प्रकार का होता है, IUT और ZIFT। IUT और ZIFT. पहले मैं IUT के बारे में बता देता हूँ। IUT intra uterine transfer, intra uterine transfer, इसमें क्या होता है, जब बाहर आर्टिफिशियल हम जाइगोट का फॉर्मेशन करते हैं तो जब जाइगोट का फॉर्मेशन हो जाता है तो जो जाइगोट होता है बत्तीस कोश की, बत्तीस सेल का जब बन जाता है तो हम उसे यूटेरस में ट्रांसफ़र करते हैं। ध्यान रखिए, यूटेरस में ट्रांसफ़र करते हैं और वहाँ पर जाइगोट का अच्छे तरीके से पोषण होता है और जो प्लेसेंटा होता है, प्लेसेंटा से जुड़कर अच्छे तरीके से इसका पोषण होता है। प्लेसेंटा वह होता है जो जिससे हम जाइगोट को उससे भोजन हुआ, पानी हुआ, अच्छे तरीके से उसे ट्रांसफ़र करते हैं, वही उसके पोषण का मुख्य स्रोत होता है। अब हम बात करते हैं ZIFT के बारे में। ZIFT जो होता है, इसमें हम भ्रूण को आर्टिफिशियल बाहर फर्टिलाइज करा लेते हैं। जब फर्टिलाइज होकर भ्रूण बन जाता है तो ये आठ कोश की होता है। इसको हम फैलोपियन नलिका में ट्रांसफ़र करते हैं।
फैलोपियन फैलोपियन नलिका में ट्रांसफ़र करने के बाद वहाँ से भ्रूण जो होता है बत्तीस कोशिकीय हो जाता है, तो फिर वह यूटेरस में आके फिर प्लेसेंटा से जुड़कर उससे पोषण मिलता है। ये IUT और Z I F T, I U T और ZIFT, इसमें यही डिफरेंट है कि IUT में हम भ्रूण को, जाइगोट को गर्भाशय में ट्रांसफ़र करते हैं और ZIFT में, जेड I F T में भ्रूण को हम फैलोपियन नलिका में ट्रांसफ़र करते हैं। अब हम दूसरे टॉपिक पे आते हैं जिसका नाम है GIFT, gamete intra fallopian transfer. इसमें क्या होता है, इसमें जो होता है अगर बंद स्त्री है, फीमेल जो है बंद बंद है, तो इसमें हम उसके गैमिट को लेके उसको परखनली में फर्टिलाइज करवाते हैं। परखनली में फर्टिलाइज कराने के बाद किसी अन्य कोई आर्टिफिशियल मदर लेते हैं और उसके फैलोपियन नलिका में ट्रांसफ़र कर देते हैं। अब हमारे ऊपर डिपेंड करता है कि हम IUT या फिर ZIFT का कौन सा जो ट्रांसफ़र है, कौन सा टेक्निक है हम इस्तेमाल करते हैं ZIFT में, GIFT में। और इसमें जो होता है सारा पोषण जो होता है आर्टिफिशियल मदद कर मदर करती है, लेकिन जो बच्चा होता है वह स्त्री का होता है जिससे जिससे हम गैमेट निकालते हैं। अब हम तीसरे टॉपिक पे आते हैं जिसका नाम है AIT. इसका फुल नेम होता है Artificial Insemination Technique. इसमें क्या होता है, जो इसके में देखिए जो डोनर होता है उस वो जो डोनर होता है उसका जो गैमेट होता है, उसका जो स्पर्म होता है उसको सीधे इंजेक्ट करते हैं हम यूटेरस में, उसको सीधे हम यूटेरस में इंजेक्ट कर देते हैं और यूटेरस में फर्टिलाइज होकर वहाँ से भ्रूण का फॉर्मेशन हो जाता है और प्लेसेंटा से जुड़ के अच्छे तरीके से भ्रूण का, जाइगोट का अच्छे तरीके से पोषण होता है। अब हम आते हैं अपने टेक्निक फोर की ओर। चौथे टेक्निक में हम आपको बताएंगे ICSI। इसका पूरा नाम होता है इंट्रासाइटोप्लाज्मिक स्पर्म इंजेक्शन। इसमें होता है जो जो इसमें इसमें इस टेक्निक का इस्तेमाल करते हैं इसलिए हम कि स्पर्म जो होता है बहुत ही उसमें मोशन नहीं होता है, वो स्टेबल नहीं होता है फर्टिलाइज के लिए, तो हम इंजेक्ट करते हैं, इंजेक्शन के थ्रू हम ओवम में स्पर्म को इंजेक्ट करते हैं। इंजेक्ट करने के बाद वो जो भ्रूण बनता है वो अच्छे तरीके से प्लेसेंटा से जुड़ के पोषण प्रदान करता है।
तो ये जो टेक्निक है बहुत ही बेनिफिट है और इस लाइफ में सक्सेस है। तो ये जो टेक्निक का इस्तेमाल करके हम आर्टिफिशियल तरीके से पेरेंट्स को हम बच्चे देते हैं। तो I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर वीडियो अच्छा ना लगा हो तो वीडियो को डिसलाइक करके चले जाइए। धन्यवाद, आप इतना टाइम हमें दिए होंगे। और इस टॉपिक पे अगर इस टॉपिक कोई भी कोई भी टॉपिक इसमें समझ में नहीं आया तो वीडियो वीडियो में कमेंट करिए और कमेंट करने के बाद हम उस टॉपिक पे वीडियो ज़रूर लाएंगे।